हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट हम पढ़ रहे थे कॉम्बिनेशन ऑफ एरर या प्रोपेगेशन ऑफ एरर लेक्चर को फर्दर कंटिन्यू करने से पहले मैं एक छोटी सी इंस्ट्रक्शन आप सबको देना चाहूँगा। देखिए बेटा, आप लोग टाइम टेबल को क्लोजली फॉलो करें। मैं नोटिस कर रहा हूँ कि फिजिक्स डाउट सेशन में कोई डाउट नहीं आ रहा है, जब दूसरे सब्जेक्ट का डाउट सेशन है तब फिजिक्स का डाउट पोस्ट किया जा रहा है। उस वक्त मैं आपको किसी भी डाउट का आंसर नहीं दूँगा, क्योंकि उससे दूसरे टीचर्स का और बाकी स्टूडेंट्स का रिदम बिगड़ता है। अगर आपका मान लीजिए कोई डाउट है जो मान लीजिए डाउट सेशन ओवर होने के बाद आया है तो आप मेरे पर्सनल नंबर पे मुझे व्हाट्सएप करें, डाउट रूम के अंदर नहीं करेंगे, बाकी स्टूडेंट्स को डिस्टर्ब नहीं करना है, ठीक है ना। दूसरा मैं एक चीज़ और नोटिस कर रहा हूँ, मान लीजिए डाउट सेशन चल रहा है, let us suppose maths का सॉल्यूशन पोस्ट हो रहे हैं फिजिक्स के, या डाउट सेशन चल रहा है फिजिक्स का सॉल्यूशन पोस्ट हो रहे हैं असाइनमेंट के केमिस्ट्री के, तो एक ये चीज़ भी ध्यान रखना है कि जब किसी दूसरे सब्जेक्ट का डाउट सेशन चल रहा है तो आपको आ, उस डाउट सेशन के दौरान उसी सब्जेक्ट के असाइनमेंट के सॉल्यूशन डालने हैं, बाकी किसी के नहीं डालने। तभी ये जो क्लासेज है हमारी फुलफिल हो पाएँगी, तभी रिदम नहीं बिगड़ेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप आगे से टाइम टेबल को क्लोजली फॉलो करेंगे। तो देखिए, हम अब अपने लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं। हम कम्बिनेशन ऑफ एरर की बात कर रहे थे। हमने चार तरह के एरर्स में देख लिए थे, प्रोपेगेशन कैसे करेंगे, समेशन में कैसे करेंगे, सब्ट्रैक्शन में, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन में। आज हम देखेंगे कि power के अंदर एरर का प्रोपेगेशन कैसा होगा, ठीक है ना। देखिए, हम power के अंदर एरर का प्रोपेगेशन देखते हैं। ये रहा। Let us suppose हम उसी तरह मान लेते हैं कि मेरे पास में कोई क्वांटिटी है x, और ये जो x है a की power n पे डिपेंड कर रहा है। अब मुझे पता है x मेरा पहला वेरिएबल हो गया, a की power n मेरा दूसरा वेरिएबल हो गया। मुझे एरर चाहिए, एरर का मतलब चेंज और डिफरेंशिएशन भी चेंज होता है, तो क्यों ना मैं डिफरेंशिएट कर दूं x को किसके रिस्पेक्ट में, a के रिस्पेक्ट में। आप लिख लेना on differentiating x with respect to a। तो क्या बनेगा देखिए, d x by d a is equals to d by d a a की power n। यहाँ पर एक क्वेश्चन था, कल डाउट आया था, मैं उसको भी लास्ट में बताऊंगा, अभी एक बार डेरिवेशन कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये बन जाएगा d x by d a is equals to a की power n है, power आगे ले आता हूँ, power में से एक घटा देता हूँ, घटा दिया, मल्टीप्लाइड बाई चेन रूल लगाता हूँ, अंदर चला गया, इधर लिख दिया d A by D A, ठीक है ना। तो डी ए से तो मेरा डी ए क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। अब इसको लिख सकता हूँ d x is equals to n into में, देखो ए की power n minus one, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए की power n into में ए की power minus one multiplied by d a, कोई फर्क नहीं है, बेस सेम है, मल्टीप्लिकेशन है, power ऐड हो जाएंगे।
इसको ऐसा क्यों लिया ये अभी भी बताता हूँ मैं तुम्हें। और मैं अब इसको ऐसे लिख सकता हूँ d x is equals to n into में ए की power एन अपॉन में ए, ये नीचे आएगा प्लस होगी power इंटू में डी ए। अब यहाँ से मैंने इसको ऐसा इसलिए लिखा था कि मुझे ए की power एन अलग से मिल जाए। अब ए की power एन अगर मुझे अलग से मिल गया, मुझे पता है ए की power एन मेरा किसके बराबर है, एक्स के बराबर है, तो मैं ए की power एन की जगह पर एक्स रख सकता हूँ, रख दिया मैंने। तो देखिए बनेगा d x is equals to n into में ए की power एन की जगह रख दिया है एक्स अपॉन में a multiplied by d a. X को मैं इधर ले आता हूँ, नीचे आ जाएगा, तो d x by x is equals to n into में डी ए अपॉन में ए। एरर है पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरफ लगा देते हैं, तो ये आ गया एरर इन power का फॉर्मूला। अब इसको याद कैसे रखना है एरर इन power को, इसको मैं ऐसे याद रखता हूँ। Let us suppose मैंने कह दिया x is equals to a की power फोर है, तो मैं कहता हूँ कि एरर इन एक्स क्या होगा, जो भी power है वो आगे ले आओ, फोर इंटू में, अब इसका एरर लिख दो ऐसे। यहाँ पर देख लो ए की power एन थी, जो भी power थी आगे आ गई, तो इसी तरह से यहाँ पर भी जो भी power होगी वो कहाँ आ जाएगी आपकी, आगे आ जाएगी, ठीक है। तो ये तो था आपके पास में एरर इन power, power में एरर क्या आएगा। अब देखिए एक कल क्वेश्चन पूछा गया था मेरे से, किसी बच्चे ने डाउट डाल रखा था कि सर हम you into में वी कर रहे हैं, मान लो हमारे पास में था y is equals to u into में v, तो d y by d x is equals to u into में d v by d x plus में v into में d u by d x. तो सर हम यहाँ पर डी एक्स से डी एक्स काट दें तो हमारे पास में क्या प्रोडक्ट रूल ये नहीं बनना चाहिए था? अब चलो बेटा मैं एक बात बता दूं यहाँ पर तुम्हें, ये है एक फॉर्मूला, हम इसके साथ छेड़खानी नहीं कर सकते। एक छोटा सा एग्जाम्पल समझते हैं एक बार कि हमने यहाँ पर इसको ऐसे क्यों नहीं काटा, ठीक है ना, जबकि एरर इन प्रोडक्ट में हमने काट के एक रिजल्ट ये निकाला था, वो क्यों। चलो एक बार एक छोटे से एग्जाम्पल से समझेंगे इसको। मान लो मेरे पास में है y is equals to x की power minus one into में x की power मान लो माइनस थ्री है, तो x की power माइनस वन मैंने u मान लिया, माइनस थ्री मैंने v मान लिया। तो देखिए आपके पास आ जाएगा d y by d x is equals to u as it is, x की power minus one as it is, differentiation of v, v का डिफरेंशिएशन करेंगे माइनस थ्री आगे आ गई, एक घटा दिया माइनस थ्री माइनस वन, और कह दिया मैंने चेन रूल से d x by d x plus में अगली बार v as it is differentiation of u करेंगे, माइनस वन आगे आ जाएगा, एक घटा देंगे माइनस टू और d x by d x, ठीक है। देखिए d y by d x is equals to ये बन जाएगा माइनस थ्री एक्स के power माइनस फोर, ये माइनस वन, ये कितना आ जाएगा एक्स के power minus five, d x से आप या चाहे यहाँ डी एक्स काट दें, मैं नहीं काट रहा हूँ अभी। आ, हम डी एक्स को जैसे उस क्वेश्चन में आपने पूछा गया था आपका डाउट क्लियर करने के लिए उसी तरह से काटेंगे, d x by d x.
प्लस में, चलो ये माइनस साइन बाहर आ गया माइनस में, ये भी कितना बन जाएगा x की power माइनस फाइव, ठीक है ना, और ये भी आ गया d x by d x. अब देखिए इधर भी डी एक्स बाई, सॉरी इधर भी d x by d x और आएगा साथ में। अब मैंने डी एक्स से डी एक्स काट दिया, मेरे पास में रिजल्ट बना d y is equals to minus three x की power minus five into में डी एक्स माइनस में एक्स की power minus five into में डी एक्स। अब ये रिजल्ट मुझे क्या दे रहा है, ये रिजल्ट मुझे सिर्फ चेंज दे रहा है y में, और मुझे क्या चाहिए, differentiation of y with respect to x, यानी कि मुझे चेंज चाहिए किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। और ये चेंज कब आ सकता है, जब इसके नीचे भी क्या आए, x आए। अब इसके नीचे x लेकर आने के लिए मैं इधर से dx को कॉमन निकाल दूं तो ये बनेगा देखिए dy is equals to minus three x की power minus five minus में x की power minus five into में डी एक्स, दोनों में से कॉमन निकाल दिया, इधर ले आऊँ मैं नीचे आ जाएगा, तो ये बन जाएगा d y by d x is equals to minus three x की power minus five minus में एक्स की power minus five. ये अब ये क्वांटिटी तो आपको क्या दे रही है, change with respect to x, और ये क्वांटिटी जो पहले थी वो क्या दे रही थी, सिर्फ और सिर्फ क्या दे रही थी आपको, चेंज, ठीक है ना। इसलिए हम वहाँ पर कैंसिल आउट नहीं करते हैं, क्योंकि कैंसिल आउट करोगे तो दोबारा यहाँ से कॉमन लोगे, नीचे लेकर के जाओगे, रिजल्ट आपका सेम आ जाएगा, ठीक है। चेंज और change with respect to x थोड़ा सा फर्क है, ठीक है। आगे देखते हैं, देखिए अब हम एरर इन power पढ़ रहे थे, अप्लाई कैसे करेंगे क्वेश्चंस पर ये भी देख लेते हैं एरर इन power को। फॉर एग्जांपल मैं कह दूं कि मेरे पास में कोई क्वांटिटी है x और यह है a square by b cube पे डिपेंड कर रही है। मैंने कह दिया ए के अंदर एरर है वन परसेंट का और बी के अंदर कोई एरर है, मान लीजिए मैंने कह दिया टू परसेंट का, बताओ कितना परसेंटेज एरर एक्स में आएगा, ठीक है ना। तो क्या करो, आपने देखा power पे है, इसको ऐसे लिख लो, x बराबर है ए स्क्वायर बी की power माइनस थ्री, ठीक है। अब चलो जरा देखते हैं, देखिए मुझे परसेंटेज एरर चाहिए। परसेंटेज एरर क्या था, देखो परसेंटेज एरर का फॉर्मूला था mean absolute error divided by mean value. Mean value क्या होती है आपकी, ट्रू वैल्यू होती है। तो लिख देता हूं mean absolute error d x upon में मीन वैल्यू क्या है, true value x is equals to. अब जो भी power आगे ले आता हूं डी ए अपॉन में ए, जो भी power आगे ले आता हूं डी बी अपॉन में बी। अब यहां पर माइनस आना चाहिए था, पर एरर कांट बी सब्ट्रैक्टेड, इसलिए मैं यहाँ क्या लगा देता हूँ प्लस। एरर हमेशा जुड़ते हैं, घटते नहीं हैं कभी भी, तो ध्यान रखना है, अगर माइनस साइन है तो भी आपको प्लस ही करना है। तो देखिए percentage error d x by x क्या आ जाएगा, टू इंटू में error in A d A, change in A, error A में कितना है वन, ठीक है ना। परसेंटेज में है तो D A by A percentage error दिखा रहा है तो मैंने सीधा लिख दिया वन परसेंट, ओके, प्लस में थ्री इंटू में डी बी बाई बी कितना है टू परसेंट, कितना आ जाएगा टू प्लस में थ्री टू जा सिक्स, कितना आ गया आपके पास में एट परसेंट। देखिए अभी यहाँ बताया ना D M by M, तो डी ए बाई ए आपका परसेंटेज एरर है अगर हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो, अदरवाइज ये क्या है आपका रिलेटिव एरर है, ठीक है। तो इस तरह से हम अप्लाई करेंगे। यहाँ पर बस आपको एक छोटी सी बात है जो मेजर है जो ध्यान रखनी है, एरर काउंट भी सब्ट्रैक्टेड एरर हमेशा जुड़ेंगे, चाहे power माइनस हो चाहे प्लस हो। उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। Thank you, have a great day ahead.